अभी को मेरा नमस्कार मेनी बलाउज बनार है यह वलाउज और जूरह दोनों सिल्हे थी हमने डिजाइन कट करने अब तरह पटे गए जींगे उस्ते बत्ति हम डिजाइन कट किया हैं यह रखके हम इस परिखे से पढ़ती रहता हूं आसान से गला बन जाएगा हमारा पक्ति लग लेते हैं ताकि आसान परिखेंगे लिए हमारा पक्ति लग लेते हैं आसान तरीके से पट्टी हम अंदर मौ सकें यहां हमने कट कर लिया है यह देखिए जिसको हम पट्टी कुपर सिलाई लगा लेते हैं यह पट्टी कुपर सिलाई लगाने से अराम से अंदर मौ जाएगा लेके लगे लेखिए किवया god अब इसको मंदर की तरफ मोड़ेंगे देशे कितनी आसान दरी के से हो जाएगा हमारे अब इसके हम तर्चा सिनल लगाएंगे तो बड़ा का लेगा अब इसके हम एमारे की के तरफ मैं कि दिए ँझा वाएंगे तराइंगे तर्फ मॉ vrij तर्फ मोड़ा हरागवे तर्फ मॉ PPK छाएगे तुझिंगे तरफ रहें Father कि यह हमारा पट्टी लगा कि गले का अंदर मोर दिये हैं यह डिजाइन तयार है इसके हम लाइस लगा रहे हैं कि इस तरीके से हम लाइस लगा रहे हैं इसके कि इस तरीके से कपड़ा हम काटके यह चुन्नट बना के लगा लिए हैं इसके लेस लगा रहे हैं कि इस लगा कि दो एष रहे हैं इसके हैं यह कि अरीके सम्हेश हैं बना है कि अरूज कि वहाँ भीे लगाना जानले कि यह अरा वा दो खिवा जहा हैं हम डबल कर दे रहें ताकि लिए इस फुलेंगा यह देखिए फ्रेंस इस तरह से हमारा ब्लाउस का डिजाइन बन गया है अब हम आश्थीन पर डिजाइन चल रहें बनानी आश्थीन हमने ज्यादा कप्रा में काटा है हम पर वी चुनट बनाना है इस तरीके से निवह चुल्मद बना रहे हैं पहलें प्रुबिद कर लेंगे तपक्की को जोड़ेंगे वह इसे छोका चुका हैं चुनट करेंगे यह हमने दोनों तरों सफिर लगा चुनल बना लिया है यह दिखे इस तरह से हमारा लाउज कास्टीन आएगा इसको हमें पट्टी तयार किये हैं इसके हम लाउज लगा लिये हैं चलें लाउज लगाने हमारा इसका लाउज की पाठी रटिर गिस तरीके से शिवें गे इसको मंदर काथा वाओ को देंगे इस तरह से आएगी इसको मैं से रखेंगे तो हमारा चुनिन नर्ट इस तरह से आएगा या स्तीन है हमारा और यह हमारा ब्लाउच का दला है कि दोनों हमने इस तरह से तयार कर लिया है हाँ अगर मेरी डिजाइन ये मेरा तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा पीज दोस्तों धन्माद